नमस्कार दोस्तों, द लर्नर पॉइंट में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में दोस्तों अपन करेंगे जो कक्षा आठ की Hamara Rajasthan की बुक है उसका टेस्ट। ये दस के दस चैप्टर हैं, उनका दोस्तों टेस्ट रहेगा। हालांकि टेस्ट पहले ले लिए हैं एक एक वीडियो के थ्रू, जैसे पार्ट दो के लिए, फिर तीन पार्टों के, फिर चार के, तो उन्हीं का ये मैराथन वीडियो है, यानी उन सब वीडियो को एक कर दिया गया है। तो आप इन सब वीडियो को देखिए और एक साथ आपकी जो कक्षा आठ की जो बुक है उसका टेस्ट है वो एक साथ ही हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की क्लास। नमस्कार दोस्तों, द लर्नर पॉइंट में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों Hamara Rajasthan कक्षा आठ की जो बुक है उसके पहले और दूसरे जो लेसन है अठारहवीं सदी का राजस्थान और अठारह सौ सत्तावन का स्वतंत्रता संग्राम में राजस्थान, उसके कुछ प्रश्न हैं वो अपन हल करते हैं। आप इनमें से कितने सही कर पाते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और दोस्तों टेस्ट की सूचनाएं पहले टेलीग्राम पर दे दी जाती है, आप ज्वाइन कर लें। तो देखिए पहला पार्ट है अठारहवीं सदी का राजस्थान। तो पहला क्वेश्चन देखिए, मराठा शक्ति को सर्वप्रथम किसने संगठित किया? मराठा शक्ति को सर्वप्रथम किसने संगठित किया? पेशवा बाजीराव, शिवाजी, बालाजी विश्वनाथ या संभाजी? तो मराठा शक्ति को सर्वप्रथम किसने संगठित किया? तो शिवाजी ने किया। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन यह है, राजस्थान में सर्वप्रथम सत्रह सौ ग्यारह ईस्वी में मराठों ने कहाँ प्रवेश किया? हाड़ौती प्रदेश में, मारवाड़ प्रदेश में, मेवाड़ प्रदेश में या ढूंढाड़ प्रदेश में? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मेवाड़ पर, मेवाड़, मेवाड़ प्रदेश में प्रवेश किया। अगला देखिए प्रश्न यह है, सत्रह सौ बीस में किसने मराठा ध्वज अटक से कटक तक फहराने का लक्ष्य निर्धारित किया था? सत्रह सौ बीस में किसने मराठा ध्वज अटक से कटक तक फहराने का लक्ष्य निर्धारित किया था? शिवाजी, राजाराम, संभाजी या पेशवा बाजीराव? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पेशवा बाजीराव। अगला प्रश्न देखिए, सत्रह सौ छब्बीस ईस्वी में मराठों ने कहाँ पर आक्रमण किए? सत्रह सौ छब्बीस ईस्वी में मराठों ने कहाँ पर आक्रमण किए? कोटा व बूंदी, डूंगरपुर व बांसवाड़ा, प्रतापगढ़ व झालावाड़, बाड़मेर व जालोर। तो कोटा व बूंदी पर। सत्रह सौ छब्बीस ईस्वी में मराठों ने कहाँ पर आक्रमण किए? तो कोटा व बूंदी।
अगला देखिए, प्रश्न ये है कि राजस्थान के राजपूत राजाओं द्वारा हुरडा सम्मेलन कब बुलाया गया? राजस्थान के राजपूत राजाओं द्वारा हुरडा सम्मेलन कब बुलाया गया? तेरह जुलाई सत्रह सौ तैंतीस, पंद्रह जुलाई सत्रह सौ चौंतीस, सत्रह जुलाई सत्रह सौ चौंतीस, इक्कीस जुलाई सत्रह, इक्कीस जुलाई सत्रह सौ पैंतीस। तो राजस्थान के राजपूत राजाओं द्वारा हुरडा सम्मेलन है वो कब बुलाया गया? तो सत्रह जुलाई सत्रह सौ चौंतीस। हुरडा सम्मेलन जो कि भीलवाड़ा में हुआ की अध्यक्षता किसने की? सवाई जय सिंह, अभय सिंह, महाराव दुर्जनसाल या महाराणा जगत सिंह द्वितीय। तो हुरडा सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की? तो महाराणा जगत सिंह द्वितीय ने की। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न ये है कि हुरडा सम्मेलन के पश्चात सभी शासकों ने किस स्थान पर वर्षा ऋतु के पश्चात एकत्रित होने का निश्चय किया? हुरडा सम्मेलन के पश्चात सभी शासकों ने किस स्थान पर वर्षा ऋतु के पश्चात एकत्रित होने का निश्चय किया था? गोपालपुरा, गोविंदपुरा, रामपुरा, कल्याणपुरा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा रामपुरा। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न यह है पेशवा बाजीराव ने राजस्थान की नीति का आकलन करने के लिए अपनी माता राधाबाई को कब राजस्थान में तीर्थ यात्रा पर भेजा था? तो अच्छा प्रश्न है। सत्रह सौ चौंतीस, सत्रह सौ पैंतीस, सत्रह सौ छत्तीस या सत्रह सौ सैंतीस। तो ये भेजा था सत्रह सौ पैंतीस को। कब? सत्रह सौ पैंतीस। और ये राधाबाई नाम याद रखना। अगला प्रश्न देखिए, जयपुर उत्तराधिकार संघर्ष में मराठा सरदार महाराव होलकर द्वारा किसका पक्ष लिया गया? महाराणा अमर सिंह, महाराणा माधव सिंह, ईश्वरी सिंह या राम सिंह? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा महाराणा माधव सिंह का पक्ष लिया था। किसका? महाराणा माधव सिंह का। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न यह है कि राजमहल व बगरू के युद्ध किन के मध्य हुए? राजमहल व बगरू के युद्ध किन के मध्य हुए? महाराणा अमर सिंह व सवाई जय सिंह, महाराणा अमर सिंह व महाराव होलकर के मध्य, माधव सिंह व ईश्वरी सिंह के मध्य, महाराणा अमर सिंह व जगत सिंह द्वितीय के मध्य। इसका राइट आंसर हो जाएगा माधव सिंह और ईश्वरी सिंह के मध्य, सी वाला ऑप्शन। चलिए अब ऊपर वाले दो प्रश्न इनकी थोड़ी व्याख्या अपन पढ़ लेते हैं। पेज नंबर दो, Rajathan adhyan कक्षा आठ, जयपुर उत्तराधिकार संघर्ष है, उसमें दे रखा है उदयपुर के महाराणा अमर सिंह द्वितीय की पुत्री चंद्रकुंवरी का विवाह जय सिंह के साथ 1708 में इस शर्त पर हुआ कि मेवाड़ की राजकुमारी से उत्पन्न पुत्र जयपुर के सिंहासन पर बैठेगा। 1743 में सवाई जय सिंह की मृत्यु हो जाती है। तब मेवाड़ की राजकुमारी चंद्रकुंवरी बाई से उत्पन्न पुत्र माधव सिंह ने अपने मामा महाराणा जगत सिंह द्वितीय के सहयोग से सवाई जय सिंह के ज्येष्ठ पुत्र ईश्वरी सिंह को चुनौती दी। मराठा सरदार महाराव होलकर द्वारा माधव सिंह का पक्ष लिया गया। ईश्वरी सिंह व माधव सिंह के मध्य राजमहल और बगरू के युद्ध हुए। अपने सेनापति हरगोविंद नाटाणी की कुटिलता के कारण ईश्वरी सिंह को आत्महत्या करनी पड़ी और माधव सिंह मराठों के सहयोग से जयपुर का शासक बन गया। अगला क्वेश्चन देखिए आपके सामने स्क्रीन के ऊपर यह रहा। क्वेश्चन ये है, जोधपुर उत्तराधिकार संघर्ष किन के मध्य हुआ? जोधपुर उत्तराधिकार संघर्ष किन के मध्य हुआ? राम सिंह व भक्त सिंह, राम सिंह और मान सिंह, भक्त सिंह और दुर्जन साल, हरि सिंह और राम सिंह। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? राम सिंह और भक्त सिंह के मध्य हुआ था जोधपुर उत्तराधिकार संघर्ष। अगला प्रश्न, प्रश्न यह है कि राजस्थान में सर्वप्रथम किस रियासत ने अंग्रेजों के साथ संधि स्वीकार कर ली? अच्छा प्रश्न है। राजस्थान में सर्वप्रथम किस रियासत ने अंग्रेजों के साथ संधि स्वीकार कर ली? सिरोही, मारवाड़, जयपुर या भरतपुर? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा भरतपुर। देखिए अंग्रेज व संधियां, इसमें लिखा हुआ है राजस्थान के राज्यों में सर्वप्रथम 29 सितंबर 1803 को भरतपुर राज्य ने अंग्रेजों के साथ संधि स्वीकार कर ली। 1818 ईस्वी तक सिरोही राज्य को छोड़कर सभी राज्यों ने कंपनियों का संरक्षण स्वीकार कर लिया। केवल मारवाड़ के विरोध के कारण सिरोही से तत्काल संधि नहीं हो सकी और 1823 में इन्होंने ये सिरोही है इसने भी हस्ताक्षर कर दिए थे। एक दोस्तों जो मेवाड़ उत्तराधिकार संघर्ष है इसके बारे में भी एक लाइन बता देता हूँ। 1761 ईस्वी में महाराणा राज सिंह द्वितीय की मृत्यु होने से हरि सिंह को मेवाड़ के राज सिंहासन पर बैठा दिया। इसके कुछ समय पश्चात ही मेवाड़ की गद्दी के दो दावेदार हो गए, एक हरि सिंह और दूसरा रतन सिंह। दोनों ने मराठों से सहायता प्राप्त करने के प्रयास किए। परिणाम स्वरूप गृह युद्ध में मराठा हस्तक्षेप होने लगा, जिससे मेवाड़ की सामाजिक, सांस्कृतिक एवं आर्थिक राजनीतिक प्रगति के मार्ग है वो अवरुद्ध हो गए। तो ये लाइन दे रखी है जो मैंने आपको पढ़कर सुना दी। फिर देखिए सिरोही राज्य ने अंग्रेजों के साथ संधि कब स्वीकार कर ली? 1803, 1822, 1823 या 1825। इसका राइट आंसर हो जाएगा 1823 में।
फिर देखिए, मराठों द्वारा अन्य शासकों से लिया जाने वाला सुरक्षा कर क्या कहलाता था? खिराज, चौथ, पथदम या कुंता। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? चौथ कहलाता था, चौथ। फिर देखिए लेसन दो आ गया, अठारह सौ सत्तावन का स्वतंत्रता संग्राम एवं राजस्थान। तो देखिए इसका क्वेश्चन नंबर एक या पंद्रह मान लीजिए, डूंग जी और जवाहर जी तथा लोठू जी जाट ने किस सैनिक छावनी को लूटा था? एरिनपुरा, देवली, खेरवाड़ा, नसीराबाद। इसका राइट आंसर हो जाएगा नसीराबाद को। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से असत्य युगम है। इधर बटालियन दे रखी है, इधर स्थापना कब हुई थी? तो मेवाड़ बटालियन की स्थापना 1822, शेखावाटी ब्रिगेड की स्थापना 1834। फिर देखिए जोधपुर लीजियन का गठन 1835, मेवाड़ भील कोर की स्थापना 1845। तो देखिए मेवाड़ भील कोर है, इसकी स्थापना 1845 में नहीं 1841 में हुई। कब हुई? 1841। तो ये असत्य है, ठीक है, 1841 में हुई थी। कब? 1841। अगला प्रश्न देखिए, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत मेरठ में कब हुई? नौ मई अठारह सौ सत्तावन, इकतीस मई अठारह सौ सत्तावन, दस मई अठारह सौ सत्तावन, उन्नीस मई अठारह सौ सत्तावन। तो दस मई अठारह सौ सत्तावन को। अगला प्रश्न देखिए, राजस्थान के एजीजी लॉरेंस को मेरठ विद्रोह की सूचना माउंट आबू में कब मिली? अच्छा प्रश्न है ये। दस मई अठारह सौ सत्तावन, अट्ठाईस मई अठारह सौ सत्तावन, पंद्रह मई अठारह सौ सत्तावन, उन्नीस मई अठारह सौ सत्तावन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस मई अठारह सौ सत्तावन। एक जो छावनियाँ थी उनके मुख्यालय आपको बता देता हूँ और साथ में रेजिमेंट कौन सी थी वो बता देता हूँ, टेबल में दे रखा है पेज नंबर छः पे। नसीराबाद छावनी है, उसका मुख्यालय अजमेर था। यहाँ पर पंद्रहवीं बंगाल इन्फिनेटिव इन्फेंट्री थी। फिर देखिए नीमच है, इसका मुख्यालय ग्वालियर था। मालवा मेवाड़ राजपूताना रेजिमेंट थी यहाँ पर। एरिनपुरा है, इसकी जो एरिनपुरा छावनी है इसका मुख्यालय पाली था और रेजिमेंट थी जोधपुर लीजियन। देवली है, इसका मुख्यालय टोंक था और कोटा कैंटीजेंट यहाँ पर रेजिमेंट थी। ब्यावर है, इसका मुख्यालय अजमेर था, मेर रेजिमेंट थी यहाँ पर। खेरवाड़ा है, इसका मुख्यालय उदयपुर था, भील रेजिमेंट थी यहाँ पर। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न यह है, राजस्थान में सबसे ज़्यादा सुनियोजित व सुनियंत्रित क्रांति कहाँ से कहाँ पर हुई? राजस्थान में सबसे ज़्यादा सुनियोजित व सुनियंत्रित क्रांति कहाँ पर हुई? नसीराबाद, कोटा, जयपुर या जोधपुर? तो राजस्थान में सबसे ज़्यादा सुनियोजित तरीके से क्रांति है वो कहाँ पर हुई थी, बताइए जल्दी से। तो ये हुई थी कोटा में। कहाँ? कोटा में। अगला देखिए, अगला प्रश्न ये है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय कोटा के महाराव कौन थे? महाराव राम सिंह प्रथम, महाराव अमर सिंह द्वितीय, महाराव राम सिंह द्वितीय, महाराव फतेह सिंह द्वितीय। इसका राइट आंसर हो जाएगा महाराव राम सिंह द्वितीय, महाराव राम सिंह द्वितीय, सी वाला। चलिए कोटा के बारे में बता देता हूँ। कोटा में जो विद्रोह हुआ पंद्रह अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन को लाला हरदयाल और मेहराब अली खां के द्वारा यहाँ पर कोटा में क्रांति की शुरुआत होती है। राजस्थान में सबसे ज़्यादा सुनियोजित और सुनियंत्रित तरीके से क्रांति कोटा में हुई थी। और यहाँ पर हुआ क्या था, कोटा में विद्रोहियों ने कैप्टन बर्टन का सिर काट कर पूरे कोटा में घुमाया था और कोटा के महाराव राम सिंह द्वितीय को क्रांतिकारियों के द्वारा कोटा दुर्ग में कैद कर लिया था। ठीक है, फिर देखिए कुछ फैक्ट और बता देता हूँ इसी लेसन के। नसीराबाद के अंदर छावनी है, नसीराबाद छावनी, वहाँ पर 28 मई अठारह सौ सत्तावन से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति है वो शुरू होती है। यहाँ पर मेजर स्टोफिट स्पॉटिसवुड व न्यूबरी की हत्या कर देते हैं सैनिक और दिल्ली की ओर प्रस्थान ऐसा नारा देते हैं। नीमच में विद्रोह हुआ था तीन जून अठारह सौ सत्तावन को मोहम्मद अली बेग के नेतृत्व में। फिर देखिए एरिनपुरा में विद्रोह हुआ था इक्कीस अगस्त अठारह सौ सत्तावन को। यहाँ पर जोधपुर लीजियन ने मोती खां, सूबेदार शीतल प्रसाद और तिलक राम के नेतृत्व में यहाँ पर विद्रोह किया था और यहाँ के क्रांतिकारियों ने चलो दिल्ली मारो फिरंगी का नारा दिया था। आहुआ के ठाकुर कुशाल सिंह इन सैनिकों से मिले और इन्हें अपने साथ आहुआ ले गए थे। आहुआ में विद्रोह ठाकुर कुशाल सिंह चंपावत द्वारा किया गया। आठ सितंबर अठारह सौ सत्तावन को बिठोड़ा पाली में कैप्टन हीथकोट व जोधपुर महाराजा तखत सिंह की संयुक्त सेना को पराजित किया था। इसने कुशाल सिंह चंपावत की जो टुकड़ी थी इसने अठारह सितंबर अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को क्रांतिकारियों तथा जोधपुर के पॉलिटिकल एजेंट मेकमोसन के बीच चेलावास का युद्ध हुआ। इस युद्ध में मेकमोसन का सिर काटकर आहुआ के किले पर लटका दिया गया था। फिर देखिए ब्रिगेडियर होम्स के नेतृत्व में सेना ने जनवरी अठारह सौ अट्ठावन में आहुआ पर आक्रमण कर किले पर अधिकार कर लिया। आहुआ की क्रांति को आज भी लोग होली आदि के लोकगीतों के माध्यम से याद करते हैं। तो ये लेसन एक और दो था जो मैंने आपको पूरा बता दिया है। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना और शेयर करना। इसके साथ ही फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक जय हिंद, जय भारत।
नमस्कार दोस्तों, द लर्नर पॉइंट में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में दोस्तों अपन करेंगे जो hamara rajasthan की बुक है कक्षा 8 की, उसका जो चैप्टर 3 और 4 है उसके वस्तुनिष्ठ प्रश्न। तो देखिए 3 नंबर जो पार्ट है आधुनिक राजस्थान का निर्माण, इसका पहला क्वेश्चन देखिए आपके सामने स्क्रीन पर ये रहा। क्वेश्चन ये है कि राजस्थान एकीकरण की सुगबुगाहट उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में किस वायसराय के एक आदेश के उपरांत प्रारंभ हो गई थी? Lord Canning, William Bentinck, Lord Linlithgow, Lord Dalhousie. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा लॉर्ड लिनलिथगो, सी वाला ऑप्शन है वो राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए आपके सामने स्क्रीन पर ये रहा। प्रश्न यह है कि भारत सरकार के रियासती विभाग के निर्णयानुसार स्वतंत्र भारत में वह रियासत जिसकी न्यूनतम आय 1 करोड़ रुपए वार्षिक और जनसंख्या 10 लाख रुपए या उससे अधिक नहीं थी, वो कौन सी थी? जयपुर, जोधपुर, बीकानेर या अजमेर। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अजमेर। 4 वो रियासतें थी जिनकी 1 करोड़ रुपए वार्षिक आय और जनसंख्या 10 लाख या उससे अधिक थी, वो थी जयपुर, जोधपुर, बीकानेर और उदयपुर। अगला प्रश्न देखिए आपके सामने स्क्रीन के ऊपर ये रहा। प्रश्न ये है कि एकीकरण का प्रथम प्रयास किस रियासत के शासक द्वारा किया गया? एकीकरण का प्रथम प्रयास किस रियासत के शासक द्वारा किया गया? बीकानेर, कोटा, उदयपुर या जोधपुर। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कोटा के शासक महाराव भीम सिंह के द्वारा। बी वाला ऑप्शन है वो राइट हो जाएगा, कोटा के रियासत भीम सिंह के द्वारा। और राजस्थान के एकीकरण से पूर्व राजस्थान में 19 रियासतें और 3 ठिकाने थे, ये भी आपको ध्यान होगा। अगला प्रश्न देखिए, आधुनिक राजस्थान के निर्माण का कार्य कब पूरा किया गया? आधुनिक राजस्थान के निर्माण का कार्य कब पूरा किया गया? अक्टूबर 1955, दिसंबर 1956, नवंबर 1956, दिसंबर 1998। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नवंबर 1956। आधुनिक राजस्थान के निर्माण का कार्य कब पूरा किया गया? नवंबर 1956। अगला प्रश्न देखिए आपके सामने स्क्रीन पर ये रहा। प्रश्न यह है कि मत्स्य संघ में कौन सा जिला शामिल नहीं था? मत्स्य संघ में कौन सा जिला शामिल नहीं था? अलवर, धौलपुर, भरतपुर या दौसा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दौसा। मत्स्य संघ में कौन सा जिला शामिल नहीं था? तो दौसा नहीं था।
मत्स्य संघ में अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली ये रियासतें शामिल थी। अगला देखिए, मत्स्य संघ का प्रधानमंत्री किसे नियुक्त किया गया? मत्स्य संघ का प्रधानमंत्री किसे नियुक्त किया गया? शोभाराम कुमावत, गोकुलाल असावा, हीरालाल शास्त्री, माणिक्यलाल वर्मा। तो इसकी ट्रिक है कुमावत, असावा, वर्मा, शास्त्री। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? शोभाराम कुमावत। अगला प्रश्न देखिए आपके सामने स्क्रीन के ऊपर ये रहा। प्रश्न ये है कि पूर्व राजस्थान या राजस्थान संघ की राजधानी किसे बनाया गया? पूर्व राजस्थान या राजस्थान संघ की राजधानी किसे बनाया गया? तो कोटा को बनाया गया। इनकी डेट की भी दोस्तों ट्रिक है अड़तालीस। अगला प्रश्न देखिए, राजस्थान के एकीकरण के किस चरण में उदयपुर का विलय कर दिया गया? मत्स्य संघ, राजस्थान संघ, संयुक्त राजस्थान या वृहद राजस्थान? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा संयुक्त राजस्थान। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न यह है कि संयुक्त राजस्थान का उद्घाटन किसने किया? संयुक्त राजस्थान का उद्घाटन किसने किया? गोकुलाल असावा, जवाहरलाल नेहरू, सरदार वल्लभ भाई पटेल या माणिक्यलाल वर्मा? तो संयुक्त राजस्थान का उद्घाटन किसने किया? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न ये है वृहद राजस्थान का उद्घाटन किसने किया? वृहद राजस्थान का उद्घाटन किसने किया? जवाहरलाल नेहरू, गोकुलाल असावा, सरदार वल्लभ भाई पटेल या हीरालाल शास्त्री? तो वृहद राजस्थान का उद्घाटन किसने किया? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न यह है सिरोही का विलय राजस्थान एकीकरण की प्रक्रिया के किस चरण में किया गया? आबू देलवाड़ा को छोड़कर सिरोही का विलय राजस्थान एकीकरण की किस पर, किस चरण में किया गया? चतुर्थ, पंचम, षष्ठ या सप्त? इसका राइट आंसर हो जाएगा छठे चरण में।
अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न ये है, राजस्थान का एकीकरण कितने चरणों में संपन्न हुआ? पाँच, छः, सात या नौ? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सात चरणों में। फिर देखिए अगला चौथा पाठ जनसंख्या। तो देखिए पहला प्रश्न यानी तेरह नंबर, सन 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान की कुल जनसंख्या लगभग छः पॉइंट आठ एक करोड़ है, जो भारत की कुल जनसंख्या का लगभग कितने प्रतिशत है? पाँच पॉइंट तीन प्रतिशत, पाँच पॉइंट सात प्रतिशत, सत्रह पॉइंट पाँच प्रतिशत, दस पॉइंट चार एक प्रतिशत। तो पाँच पॉइंट सात प्रतिशत, कितनी? पाँच पॉइंट सात प्रतिशत। अगला प्रश्न देखिए, राजस्थान की जनसंख्या में वृद्धि दर सन 2011 में कितनी पाई गई? दस पॉइंट चार एक प्रतिशत, बीस पॉइंट दो एक प्रतिशत, इक्कीस पॉइंट तीन एक प्रतिशत, बत्तीस पॉइंट पाँच प्रतिशत। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इक्कीस पॉइंट तीन एक प्रतिशत। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न ये है कि राजस्थान में जनसंख्या का औसत जनघनत्व कितना है? राजस्थान में जनसंख्या का औसत जनघनत्व कितना है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? 200 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न ये है, राज्य की कुल जनसंख्या का लगभग कितने प्रतिशत भाग केवल जयपुर जिले में रहता है? राज्य की कुल जनसंख्या का लगभग कितने प्रतिशत भाग केवल जयपुर जिले में रहता है? 10, 25, 33 या 43? तो 16 का राइट आंसर हो जाएगा 10 प्रतिशत। अगला प्रश्न, प्रश्न यह है कि राजस्थान के पूर्वी समतल मैदानी क्षेत्रों, क्षेत्र के जिलों की जनसंख्या का घनत्व कितना है? 130 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, 200 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, 332 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर या तीन सौ पचानवे व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 332 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। अगला प्रश्न, सन 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान का लिंग अनुपात कितना है? सन 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान का लिंग अनुपात कितना है? आठ सौ छियालीस, नौ सौ चौरानवे, नौ सौ अट्ठाईस या नौ सौ अट्ठानवे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 928। अगला प्रश्न देखिए, राजस्थान में सर्वाधिक व न्यूनतम लिंगानुपात किस जिले में है? डूंगरपुर व धौलपुर, प्रतापगढ़ व राजसमंद, बांसवाड़ा, बाड़मेर व श्री गंगानगर, प्रतापगढ़ व जालोर। तो राजस्थान में सर्वाधिक व न्यूनतम लिंगानुपात किस जिले में है? तो सर्वाधिक लिंगानुपात तो है डूंगरपुर में और सबसे कम है धौलपुर में। अगला प्रश्न देखिए, 2011 की जनगणना के अनुसार राज्य की कुल साक्षरता दर कितनी है? 2011 की जनगणना के अनुसार राज्य की कुल साक्षरता दर कितनी है? बावन पॉइंट एक, छियासठ पॉइंट एक एक, छिहत्तर पॉइंट छः या उन्यासी पॉइंट उन्नीस? तो छियासठ पॉइंट एक एक प्रतिशत। तो ये था दोस्तों लेसन तीन और चार का आपका टेस्ट। आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, और इसके साथ साथ दोस्तों आप वीडियो को लाइक करना और शेयर करना। कल दोस्तों आपका टेस्ट रहेगा लेसन पाँच, छः और सात, तीन का। फिर दोस्तों परसों ये किताब है वो अपन पूरी कर देंगे। तो कल दोस्तों आपको पाँचवां, छठा और सातवां तीन लेसन पढ़ने हैं। सूचना है वो टेलीग्राम पर पहले दे दी जाती है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद जय भारत। नमस्कार दोस्तों, द लर्नर पॉइंट में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में करेंगे अपन Hamara Rajasthan की जो बुक है आठवीं क्लास की, उसका चैप्टर नंबर पाँच, छः और सात। तो चलिए पाँच नंबर पार्ट है वो आपका है उद्योग। तो पहला प्रश्न देखिए आपके सामने स्क्रीन पर ये रहा। प्रश्न ये है कि बरडी नामक खादी कहाँ की प्रसिद्ध है? बीकानेर, जैसलमेर, जालोर या सिरोही? तो बरडी है वो जैसलमेर की फेमस है। अगला प्रश्न देखिए, मेरिनो खादी कहाँ की प्रसिद्ध है? मेरिनो खादी कहाँ की प्रसिद्ध है? श्री गंगानगर व बीकानेर, जयपुर व सीकर, जैसलमेर व जोधपुर, बाड़मेर व जालोर। तो मेरिनो खादी कहाँ की प्रसिद्ध है? इसका राइट आंसर हो जाएगा जैसलमेर और जोधपुर की। अगला प्रश्न देखिए, राजस्थान में सर्वाधिक उपलब्ध खनिज को राजस्थान में सर्वाधिक उपलब्ध खनिज कौन सा है? पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, सोना या रॉक फॉस्फेट? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Rock phosphate. अगला देखिए, अगला प्रश्न ये है, ग्रेनाइट उद्योग का विकास कहाँ हुआ? जैसलमेर, जालोर, कोटा या सीकर? तो ग्रेनाइट उद्योग का विकास हुआ जालोर में। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न ये है कि राजस्थान का सबसे प्राचीन उद्योग कौन सा है? सूती वस्त्र उद्योग, सीमेंट उद्योग, चमड़ा उद्योग या शक्कर उद्योग? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सूती वस्त्र उद्योग। राजस्थान का सबसे प्राचीन उद्योग सूती वस्त्र उद्योग। अगला प्रश्न देखिए, राजस्थान में सूती वस्त्र की पहली मिल कहाँ स्थापित हुई? राजस्थान में सूती वस्त्र की पहली मिल कहाँ स्थापित हुई? ब्यावर, भीलवाड़ा, किशनगढ़ या भिवाड़ी? तो राजस्थान की पहली सूती वस्त्र मिल कहाँ स्थापित हुई? इसका राइट आंसर हो जाएगा ब्यावर। ब्यावर अजमेर के अंदर अठारह सौ नवासी में कृष्णा मिल्स लिमिटेड के नाम से राजस्थान की पहली सूती वस्त्र मिल की स्थापना की गई।
अगला प्रश्न, राजस्थान की वस्त्र नगरी एवं मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? भरतपुर, भीलवाड़ा, जयपुर या जोधपुर? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा भीलवाड़ा को कहा जाता है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है, राजस्थान का पहला सीमेंट कारखाना कहाँ खोला गया? दौसा, चित्तौड़गढ़, कोटा या बूंदी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा लाखेरी, बूंदी में खोला गया। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न यह है, निम्न में से सुमेलित नहीं है। Birla cement works Chittorgarh, Mangalam cement Kota, JK white cement Chittorgarh, Shree cement Beawar. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जेके वाइट सीमेंट नागौर। तो जेके वाइट सीमेंट है ये चित्तौड़गढ़ नहीं नागौर। अगला प्रश्न देखिए, राजस्थान की पहली शक्कर mill the Mewar sugar mill कहाँ स्थापित की गई? बूंदी, चित्तौड़गढ़, भीलवाड़ा या धौलपुर? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 1932 में स्थापित की गई है भोपाल सागर चित्तौड़गढ़। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न ये है, ये छठा लेसन आ गया है। प्रश्न ये है कि स्वर्णिम चतुर्भुज योजना में शामिल नहीं है। स्वर्णिम चतुर्भुज योजना में शामिल नहीं है दिल्ली, मुंबई, कोलकाता या हैदराबाद। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हैदराबाद। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न ये है कि भारत में पहली रेल कब चलाई गई? भारत में पहली रेल कब चलाई गई? अठारह सौ तिरपन, अठारह सौ इक्यावन, उन्नीस सौ तिरपन या उन्नीस सौ छियानवे। तो भारत में पहली रेल कब चलाई गई? इसका राइट आंसर हो जाएगा अठारह सौ तिरपन में, महाराष्ट्र के मुंबई एवं थाने के बीच चली थी। अगला प्रश्न देखिए, राजस्थान में पहली रेल कब चलाई गई? अठारह सौ बहत्तर, अठारह सौ तिहत्तर, अठारह सौ चौहत्तर, अठारह सौ पिचहत्तर। तो अठारह सौ चौहत्तर में चलाई गई थी, बांदी कोई दौसा से आगरा फोर्ट यूपी के बीच। अगला प्रश्न देखिए, राजस्थान में कितने रेलवे जोन हैं? चार, दो, पाँच या सात? तो दो है, एक तो उत्तर पश्चिमी रेलवे जोन जोन और एक पश्चिमी मध्य रेलवे जोन। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न ये है कि उत्तर पश्चिमी रेलवे मंडल का मुख्यालय कहाँ स्थित है? उत्तर पश्चिमी रेलवे मंडल का मुख्यालय कहाँ स्थित है? अजमेर, कोटा, जोधपुर या जयपुर? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जयपुर। अगला प्रश्न देखिए, सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? अलवर, भरतपुर, कोटा या सिरोही? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अलवर। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से कौन सा युग्म असंगत है? एकलिंग जी का मंदिर उदयपुर, गोविंद देव जी का मंदिर उदयपुर, कपिल सरोवर कोलायत बीकानेर, देलवाड़ा सिरोही। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गोविंद देव जी का मंदिर है ये जयपुर में पड़ता है, ना कि उदयपुर में। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न ये है कि राजस्थान पर्यटन विकास निगम का मुख्यालय कहाँ स्थित है? जयपुर, अजमेर, उदयपुर या कोटा? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? जयपुर।
अगला प्रश्न देखिए, राजस्थान में मेट्रो का विकास किस जिले में किया गया? जयपुर, अजमेर, कोटा या उदयपुर? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जयपुर में, जून 2015। अगला प्रश्न देखिए, राजस्थान में कितने रेलवे मंडल हैं? चार, पाँच, छः या सात? तो पाँच है, जयपुर, बीकानेर, जोधपुर, अजमेर और कोटा। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न सातवां लेसन आ गया आपका विकास की योजनाएं। प्रश्न देखिए, साझा अभियान योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? लड़कियों में शिक्षा एवं स्वास्थ्य की स्थिति में सुधार करना, बाल विवाह से मुक्ति प्रदान करना, कृषि एवं संबंधित क्षेत्रों में क्षेत्रों में वृद्धि दर बढ़ाना, ग्रामीण सड़कों को मेगा हाईवे से जोड़ना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बाल विवाह से मुक्ति प्रदान करना। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न यह है कि राजस्थान जन आधार योजना कब प्रारंभ की गई? 2016, 17, 18 या 19? तो 2019 में। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न यह है संयुक्त राष्ट्र संघ के देशों के द्वारा सतत विकास एजेंडा कब अपनाया गया? 2012, 2015, 2017 या 2020? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 2015। अगला प्रश्न देखिए, सतत विकास एजेंडे के द्वारा कितने लक्ष्यों को अपनाया गया? 15, 16, 17 या 18? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 17। अगला प्रश्न देखिए, सतत विकास गोल को कब तक पाने का लक्ष्य रखा गया? 2025, 2030, 2032 या 2035? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 2030। तो ये दोस्तों Rajathan adhyan के साथ तक आपके लेसन हो गए हैं, तीन लेसन बाकी रहे हैं आठवीं क्लास के। जब भी मुझे टाइम मिलेगा दोस्तों वो तीन लेसन मैं आपको करवा दूंगा टेस्ट के रूप में। बाकी दोस्तों नौवीं क्लास है वो मैंने कंप्लीट करवा रखी है, प्लेलिस्ट में मैं वीडियो डाल दूंगा, आप वहाँ से देख लेना। दसवीं क्लास है उसके 400 प्रश्न मैंने करवा रखे हैं, वो भी आप वहाँ से देख लेना। आठवीं क्लास भी मैंने पहले करवा रखी है, उसका मैराथन वीडियो डाला था, वो आपने देखा होगा। लेकिन फिर भी मैं जो ये तीन लेसन बचे हैं इन तीन लेसनों को आपको करवा दूंगा। बाकी जो नौवीं क्लास और दसवीं क्लास है उनके दोस्तों नौवीं क्लास के 200 के लगभग प्रश्न है, वो आप देख लेना वीडियो। दसवीं क्लास है उसके 400 प्रश्न है, वो वीडियो आप देख लेना। तो फिर दोस्तों कभी मिलेंगे अपन जो तीन लेसन हो रहे हैं उनके साथ। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक जय हिंद जय भारत। नमस्कार दोस्तों, the learner point में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में दोस्तों अपन करेंगे जो कक्षा आठ की Hamara Rajasthan की बुक है उसके लास्ट जो दो तीन चैप्टर रहे हुए हैं उनका टेस्ट पेपर, बाकी तो कंप्लीट अपन कर चुके थे। तो चलिए आठवां लेसन है जन जागरण एवं सामाजिक सुधार हेतु राजनीतिक प्रयास। तो पहला प्रश्न देखिए, प्रश्न ये है कि भूदान आंदोलन की शुरुआत तेलंगाना के तिरु तिरुपचल्ली में किसने की? ये पहला क्वेश्चन है। पंडित जवाहरलाल नेहरू, विनोबा भावे, ज्योतिबा राव फूले या महात्मा गांधी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा विनोबा भावे ने की थी। अगला प्रश्न देखिए, विनोबा भावे ने भूदान आंदोलन की शुरुआत कब की? 18 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन, 22 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन, 18 अप्रैल उन्नीस सौ बावन या 25 अप्रैल उन्नीस सौ छप्पन। तो 18 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन को की थी। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न यह है कि विनोबा भावे की अपील पर राजस्थान के किस जिले से भूदान आंदोलन प्रारंभ किया गया? जयपुर, जोधपुर, अजमेर या नागौर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नागौर। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न यह है कि संविधान के किस अनुच्छेद में छुआछूत को दंडनीय अपराध घोषित किया गया है? अनुच्छेद 16, अनुच्छेद 17, अनुच्छेद 18 या अनुच्छेद 19? तो अनुच्छेद 17, अस्पृश्यता का अंत। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न यह है कि अस्पृश्यता उन्मूलन के लिए भारत सरकार ने किस वर्ष नागरिक अधिकार संरक्षण अधिनियम लागू किया गया? तो ये किया था उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ चौपन या उन्नीस सौ पचपन या उन्नीस सौ छप्पन। तो इनमें से कौन सा सही हो जाएगा? उन्नीस सौ पचपन। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न ये है कि आप किसी भी राष्ट्र में महिलाओं की स्थिति देखकर उस राष्ट्र की हालत बता सकते हैं, यह कथन किसका है? महात्मा गांधी, पंडित जवाहरलाल नेहरू या सरदार वल्लभ भाई पटेल या डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पंडित जवाहरलाल नेहरू का कथन है, आप किसी भी राष्ट्र में महिलाओं की स्थिति देखकर उस राष्ट्र की हालत बता सकते हैं, पंडित जवाहरलाल नेहरू। अगला प्रश्न देखिए, जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान की महिला साक्षरता दर कितनी है? पचास पॉइंट पाँच दो, इक्यावन पॉइंट पाँच जीरो, बावन पॉइंट एक जीरो या चौवन पॉइंट पाँच दो। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा बावन पॉइंट दस। बुक में दोस्तों बावन पॉइंट बारह भी आपको मिलेगा। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न ये है कि राजस्थान सरकार के द्वारा राज्य महिला आयोग का गठन कब किया गया? तो 10 मई उन्नीस सौ चौरानवे, पंद्रह मई उन्नीस सौ पचानवे, पच्चीस अप्रैल उन्नीस सौ छियानवे या पंद्रह मई उन्नीस सौ निन्यानवे। राज्य सरकार द्वारा राज्य महिला आयोग का गठन तो पंद्रह मई उन्नीस सौ निन्यानवे।
अगला प्रश्न, राज्य महिला आयोग में एक अध्यक्ष व कितने सदस्य होते हैं? दो, तीन, चार या पाँच? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन सदस्य होते हैं और एक अध्यक्ष। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न यह है कि राज्य महिला आयोग के अध्यक्ष का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? एक वर्ष, दो वर्ष, तीन वर्ष या पाँच वर्ष? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन वर्ष। राज्य महिला आयोग के अध्यक्ष का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तीन वर्ष। अगला प्रश्न, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान की शुरुआत किस वर्ष की गई? 2012, 2014, 2015 या 2019? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 2015 में की गई थी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान की शुरुआत। अगला प्रश्न देखिए, सूचना का अधिकार कानून बनाने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? तमिलनाडु, राजस्थान, महाराष्ट्र या गुजरात? तो राजस्थान। ये सूचना का अधिकार कानून बनाने वाला देश का पहला राज्य राजस्थान 2000 में बनाया था। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न ये है, यानी नौवां पाठ आ गया, ग्रामीण व शहरी प्रशासन। प्रश्न देखिए तेरह नंबर, किस संविधान संशोधन विधेयक के अंतर्गत पंचायती राज व्यवस्था को अपनाया गया? बहत्तर, तिहत्तर, पिचहत्तर या छिहत्तर? तो किस संविधान संशोधन विधेयक के अंतर्गत पंचायती राज व्यवस्था को अपनाया गया? तो तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा पंचायती राज व्यवस्था को अपनाया गया। अगला प्रश्न, ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायती राज व्यवस्था के त्रिस्तरीय ढांचे के कितने कार्यों का उल्लेख है? तो ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायती राज व्यवस्था के त्रिस्तरीय ढांचे के कितने कार्यों का उल्लेख है? उनतीस। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न यह है कि पंचायत समिति का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु सीमा क्या होनी चाहिए? अठारह वर्ष, पच्चीस वर्ष, इक्कीस वर्ष या पैंतीस वर्ष? तो पंचायत समिति का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु सीमा क्या होनी चाहिए? तो इसका राइट आंसर बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा? तो इक्कीस वर्ष। अगला प्रश्न देखिए, नगर निगम का अध्यक्ष क्या कहलाता है? प्रधान, सभापति, उपसभापति या महापौर? तो नगर निगम का अध्यक्ष है वो महापौर कहलाता है। अगला प्रश्न देखिए, नगर परिषद के अध्यक्ष को क्या कहा जाता है? नगर परिषद के अध्यक्ष को क्या कहा जाता है? तो सभापति। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न ये है कि नगरीय स्वशासन की इकाई है नगर पालिका, नगर परिषद, नगर निगम या उपरोक्त सभी? तो ये सारे। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न यह है कि निम्न में से किस दुर्ग का निर्माण महाराजा सूरजमल ने करवाया था?
सिवाना, लोहागढ़, सुनारगढ़ या गागरोन। इसका राइट आंसर हो जाएगा लोहागढ़ दुर्ग भरतपुर। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न ये है कि किस दुर्ग का निर्माण 10वीं शताब्दी में परमार राजाओं धारावर्ष व पुंज द्वारा करवाया गया था? गागरोन दुर्ग, जालोर दुर्ग, मेहरानगढ़ दुर्ग, चित्तौड़गढ़ दुर्ग। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा जल्दी से बताइए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जालोर दुर्ग। अगला प्रश्न देखिए, झाली पाव बावड़ी मामादेव कुंड व रायमल के पुत्र पृथ्वीराज का स्मारक किस दुर्ग में स्थित है? कुंभलगढ़, चित्तौड़गढ़, रणथंभौर या सिवाना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कुंभलगढ़। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न यह है कि निम्न में से कौन सा दुर्ग काली सिंध व आहू नदी के संगम पर स्थित है? सिवाना, लोहागढ़, भटनेर या गागरोन। इसका राइट आंसर हो जाएगा गागरोन दुर्ग। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न यह है मोलेला मूर्तिकला कहाँ की प्रसिद्ध है? उदयपुर, जयपुर, राजसमंद या सीकर। इसका राइट आंसर हो जाएगा राजसमंद। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न यह है कि राव गोपाल सिंह की छतरी कहाँ स्थित है? सीकर, करौली, जैसलमेर या बाड़मेर। तो राव गोपाल सिंह की छतरी कहाँ स्थित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा करौली। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न यह है कि ईश्वर सिंह की छतरी कहाँ स्थित है? रामगढ़, गेटोर, आयड़ या बड़ा बाग। तो ईश्वर सिंह की छतरी कहाँ स्थित है? गेटोर। तो ये दोस्तों 25 प्रश्न थे और इसके साथ ही जो Hamara Rajasthan की बुक है 8वीं क्लास की वो आपकी कंप्लीट हो जाती है। और प्लेलिस्ट में दोस्तों 9वीं क्लास और 10वीं क्लास के मैं वीडियो ऐड कर दूंगा, क्योंकि उन दोनों के दोस्तों 10वीं क्लास के तो 400 प्रश्नों का एक वीडियो है वो मैं ऐड कर दूंगा, क्योंकि पहले बनाया था, दोबारा बनाने का क्या मतलब है, 400 प्रश्न बहुत होते हैं। और 9वीं क्लास की पूरी क्लास का ही 200 प्रश्नों के लगभग वीडियो है, वो भी मैं वहाँ ऐड कर दूंगा, तो वो आप देख लेना।